नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चांदनी, welcome to health tips. करी पत्ती दक्षिण भारतीय खान पान में खासकर करी पत्ते का इस्तेमाल खूब किया जाता है। उपमा, कड़ी, डोसा, मसाला, सांबार और उत्तपम आदि में करी पत्ता जाता है। लेकिन करी पत्ते की चाय भी कुछ कम फायदेमंद नहीं होते हैं। करी पत्ते से बनी इस हर्बल टी से शरीर की कई दिक्कतें दूर हो जाती है। इसके एंटीबैक्टीरियल और औषधि गुण पाचन को बेहतर करने में भी सहायक है। जानिए इस चाय को बनाने का तरीका और इस पीने का फायदे। क्या आपने कभी करी पत्ते की चाय पी है? क्या कभी इसके बारे में सुना है? करी पत्ता विषहरण की प्रक्रिया में भी बहुत उपयोगी है, जो शरीर में जमा औषधियों को बाहर निकालता है। यह इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में भी काम करता है। यह पाचन तंत्र को स्वस्थ रखने में भी मदद करता है। आइए जानते हैं चाय बनाने को बनाने का तरीका, इसे पीने के फायदे। तो इसमें देर क्यों? करी पत्ते का उपयोग आमतौर पर खाना पकाने की सामग्री का स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है। ये पत्तियों calcium, phosphorus, iron, vitamin C, vitamin A आदि पोषक तत्वों से भरपूर होती है। करी पत्ते के सेवन सबसे ज्यादा दक्षिण भारत में किया जाता है। दक्षिण में बहुत से लोग फिटनेस के लिए करी जूस पीते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि करी पत्ते का इस्तेमाल चाय बनाने में भी किया जा सकता है? हाँ हाँ बाबू, ये सेहत के लिए बहुत अच्छा है। यह चाय कई तरह की शारीरिक समस्याओं से बचाती है। करी पत्ते में iron, phosphorus, calcium, vitamin A, carotene, vitamin C आदि कई पोषक तत्व मौजूद होते हैं। इसके नियमित सेवन से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। करी पत्ते की चाय पीने से शरीर को जरूरी एंटीऑक्सीडेंट मिलते हैं। यह चाय फ्री रेडिकल्स को दूर करती है, त्वचा कोशिकाओं को क्षति से बचाता है। करी पत्ते में अच्छे स्तर के फेनोलिक्स और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट हमारे शरीर को संक्रमण और सूजन से बचाने में मदद करते हैं। करी पत्ते में कई पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करते हैं। इसलिए जो लोग वजन कम करना चाहते हैं वे करी पत्ते की चाय पी सकते हैं। यह मल त्याग में सुधार करता है क्योंकि इसमें पाचन एंजाइम होते हैं। यह पाचन क्रिया को बेहतर बनाता है। इस चाय को पीने से कब्ज, गैस और दस्त ठीक हो जाती है। यह गैस और दस्त से राहत दिलाता है। गर्भावस्था के दौरान चाय का सेवन करने से उल्टी, जी मचलाना और मॉर्निंग सिकनेस जैसी समस्याओं से राहत मिलती है। करी पत्ता के सुगंध तनाव से राहत दिलाती है, मन को शांत करता है। अगर आप दिन भर बहुत थके हुए हैं तो शाम को एक कप करी पत्ते की चाय पीने से आपको अद्भुत आराम मिलेगा।
आप अपनी आंखों को स्वस्थ रखने के लिए इसकी चाय पी सकते हैं। इसमें विटामिन ए होता है जो आंखों के स्वास्थ्य के लिए जरूरी होता है। करी पत्ते की चाय त्वचा पर सूजन या संक्रमण को रोकने के लिए उपयोगी है। आइए अब जानते हैं कि करी पत्ता कैसे बनाया जाता है। 20 से 30 करी पत्ते ले और उन्हें धोकर साफ कर ले। फिर इसे एक गिलास पानी में उबाले और जब पानी आधा रह जाए तो इसे छान ले। फिर इसमें थोड़ा सा नींबू का रस और शहद मिलाकर पिए। हर दिन करी पत्ते की चाय पीने के ये सभी फायदे नहीं है। देर किस बात की, और इस चाय को अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाए। धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले हेल्थ टिप्स के साथ।